हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। अभी सुबह के सात बज रहे हैं और आप सभी को पता होगा कि इस टाइम पे मैं हमेशा खाना बनाती हूँ, पर आज मैं घर से बाहर निकली हूँ अपने पति के साथ और अभी मैं हमारे खेत में जा रही हूँ। हमारा खेत हमारे घर से ज़्यादा दूर नहीं है, बस पाँच मिनट ही लगता है जाने में। मैं खेत सब्जी लेने जा रही हूँ। हमारे खेतों में पालक लगा हुआ है, तो बस मैं अपने खेतों में ताज़े ताज़े पालक लेने जा रही हूँ। तो अभी मैं पालक काट ले रही हूँ, जितने मुझे सब्जी बनाने के लिए ज़रूरत है उतना ही मैं पालक काट ले रही हूँ। और मेरी जब से शादी हुई है तब से मुझे ससुराल में ठंड और बरसात के मौसम में ताज़े ताज़े सब्जी खाने को मिलता है और इन सभी ताज़े सब्जियों को उगाने का सारा श्रेय मेरे सास ससुर को ही जाता है। वे लोग खेतों में बहुत ही मेहनत करते हैं और हम लोगों को हरी साग सब्जियाँ नसीब होती है। मैंने पालक काट लिया है और अभी मेरे पति मूली खोज रहे हैं। मूली यहाँ वहाँ कहीं कहीं पर लगा हुआ है, तो मेरे पति मूली को खोज खोज कर उखाड़ ले रहे हैं और अपने खेतों से ताज़े ताज़े मूली उखाड़ कर खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो अभी चलते हैं हम लोग घर और घर जाकर मुझे जल्दी से बनाना है खाना, नहीं तो इनका ड्यूटी हो जाएगा लेट। यहाँ पर मैं सब्जियों को अच्छे से धो ले रही हूँ। कम से कम तीन चार बार मुझे अच्छे से इसको धोना पड़ेगा क्योंकि इसमें अभी मिट्टी है। और उसके बाद मैं यहाँ पर पालक को काट ले रही हूँ। और मैं जब खेत जा रही थी तो उससे पहले ही मैं चावल डाल कर गई थी, तो बस थोड़ी देर में ही चावल बनने वाला है और उसके बाद मैं इसमें पालक की सब्ज़ी बनाऊंगी। और मैं आज पालक आलू की मसालेदार सब्ज़ी बनाने वाली हूँ।
चावल पक गए हैं और अब मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया है और तेल गरम होने के बाद जीरा को डालना है। जीरा जब चटक जाएगा तो दो हरे मिर्च है उसको भी मैं तोड़ के डाल दे रही हूँ और हरी मिर्च को थोड़ा सा पक जाने के बाद इसमें कटे हुए प्याज है उसको डालकर प्याज को भी पका लेना है। और जब प्याज पक जाते हैं तो इसमें मैं अदरक लहसुन का जो पेस्ट है उसको भी डाल देना है और इसको भी अच्छे से पका लेना है जब तक से इसका कच्चापन ख़त्म नहीं होता है। और उसके बाद कटे हुए जो आलू है उसको डाल देना है और इसको भी अच्छे से पका लेना है। और इसके बाद मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक को डाल दे रही हूँ और इसको अच्छे से सब्जी मिला के ढक के पकाना है। और जब भी मैं चूल्हे के पास खाना बनाती हूँ तो मेरी आदत है कि जितने भी चीज़ों की मुझे ज़रूरत होती है उन सभी चीज़ों को मैं एक ही बार ले आती हूँ और उसके बाद आराम से मैं खाना बनाती हूँ। तो अभी मैं सब्ज़ी में कटे हुए टमाटर है उसको भी मैंने डाल दिया है और इसके बाद मैं सब्ज़ी को ढक के पका ले रही हूँ। और पक जाने के बाद मैं इसमें जो सब्ज़ी मसाले यूज करती हूँ वही सब्ज़ी मसाले को मैंने डाला है और इसके बाद मैं इसको अच्छे से मसाले को पका ले रही हूँ। और मसाले जब अच्छे से पक जाएँगे तो उसके बाद जो कटे हुए palak है उन सभी palak को मैं इसमें डाल दूँगी और उसके बाद मैं अच्छे से साग को आलू के साथ मिला के पका ले रही हूँ। साग को अच्छे से आलू और मसालों में अच्छे से मिला लेना है और इसको अच्छे से पकाना है ताकि जितने भी साग के पानी है वो अच्छे से निकल के ख़त्म हो जाए और हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी हो जाएगी। तो हमारी सिंपल सी palak आलू की मसालेदार सब्ज़ी बनकर रेडी है। आप लोगों को कैसी लग रही है मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर।